बहुत समिय की बात आगरा के पास एक चित्र का रहता था। वो बहुत ही अच्छा चित्र बनाता था। उसकी कला बहुत ही प्रसित थी। तब लोग उसकी प्रसंसा करते थे। एक दिन उसने सोचा क्यों ने अपनी आप को लोगों के बेचले जाओं और अपनी कला की कम्यों को दोर करो। फिर उसने अपने एक अच्छी से फोटो को उठा लिया और उस पर लिख दिया कि फोटो में कम्यां देखकर टिक करो। वै उसको लेकर बाजार में घूनने लगा और शाम तक कुरे बाजार में उसको सब लोगों को दिखाया सब लोग कुछ ने कुछ कमी निकाल कर उस पर टिक जरूर कर दे रहे थे यह सब देखकर चित्रकार को बूत बुरा लग रहा था लेकिन उसने कुछ भी नहीं बोला और शाम को चित्र लेकर वापस गर आ गया और गोद उदास मन से चित्र को देखा तो सब लोगों ने उसकी सकल ही बदल दी थी फिर उसने सोचा एसा अब कभी नहीं करूँगा समय बीटता गया और एक दिन उसके दिमाग में एक विचार आया कि क्यों ने एक अधूरी तस्वीर को लेकर बाजार में जाओ और उस पर लिख दू कमी को पूरा करो फिर क्या था बडान के तहत वो अधूरी तस्वीर को लेकर गया और बाजार में लेकर गुमता रहा सब लोग देख रहे थे और उस पर लिखा था चित्र पूरा करो शाम को जो वह चित्र लेकर घर आया तो देखा कि कोई भी टिक नहीं है वह बहुत खुश हुआ तो दोस्तों इस कहानी से हमें ये सेख मिलती है कि हम दोस्तों की कम्या निकालती है लेकिन अपनी कमे को खुद दो नहीं करते है